जय हिंद। Abhyas online class के इस नए वीडियो में मैं कृष्णा आप सभी का स्वागत करता हूं। आज की इस वीडियो सेक्शन में दोस्तों हम देखने वाले हैं छत्तीसगढ सामान्य ज्ञान एमसीक्यू, और ये इस वीडियो सीरीज़ का दोस्तों 45वां नंबर का पार्ट है। अगर आप अन्य पार्ट नहीं देखे हो तो मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है, वहाँ से जाकर के आप देख सकते हो। ठीक है, अगर कोई कंपटीशन का एग्जाम प्रिपरेशन कर रहे हो दोस्तों तो आपके लिए ये वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है। वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में मैं 10 क्वेश्चन बताने वाला हूं। 10 में से आपका कितना क्वेश्चन बनता है नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो चलिए एक एक करके सभी प्रश्नों को देखते हैं। एक ही प्रश्न में बहुत सारे क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा। ठीक है, चलिए प्रश्न है गुरावट है। तो गुरावट क्या है दोस्तों एक प्रकार का, तो यह है गंधर्व विवाह, सेवा विवाह, विनिमय विवाह या फिर क्रय विवाह। सभी में आपको विवाह देखने को मिल रहा होगा दोस्तों। तो ये विवाह से रिलेटेड ही प्रश्न है। तो गुरावट क्या है, तो ये एक प्रकार का क्या है, विनिमय विवाह है। तो ठीक है, option number C is a correct answer हो जाएगा। तो आपको पता होना चाहिए कि विनिमय विवाह होता क्या है। तो विनय विनिमय विवाह में क्या होता है कि इसमें दो परिवार होते हैं, तो एक ही परिवार के जो है भाई और बहन, और दूसरे परिवार का दोस्तों ये भाई और ये बहन। ठीक है, मतलब इसको ऐसे समझ सकते हो कि इसमें दो परिवार हैं, एक का दोस्तों आपका हो जाएगा ब्रदर और सिस्टर, और एक का क्या हो जाएगा दोस्तों सिस्टर और ब्रदर। इन दोनों के बीच क्या होता है, मतलब जो सिस्टर इनके यहाँ क्या हो जाएगा, बहू बन करके आएगी, और यहाँ से जो है दोस्तों इनके यहाँ बहू बन करके जाएगी। तो इस तरीके से ये क्या होता है, विनिमय विवाह का होता है। ठीक है, ये कौन से जनजाति में प्रचलित होता है, तो प्रश्न पूछा जाता है, तो ये गोंड जनजाति में प्रचलित होता है। ठीक है, तो इसके लिए सा ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, गेड़ी नृत्य का प्रचलन किस जनजाति में होता है? तो गेड़ी नृत्य का प्रचलन जो है अभुजमाड़िया, भुंजिया, मुरिया या फिर खैरवार जनजाति में। तो इसके लिए राइट आंसर जो हो जाएगा मुरिया जनजाति में जो है गेड़ी नृत्य जो है किया जाता है। और साम सामान्य तौर पर इसका जो है सबसे ज़्यादा देखने को मिलता है नीचे बस्तर एरिया में। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर सा इज़ अ करेक्ट आंसर। अब गेड़ी क्या होता है आपको तो ज़रूर पता होगा कि एक बांस की दो होती है, उस क्या होता है बीच में कटा हुआ हिस्सा होता है, देखने को मिलेगा, बांस को ही जोड़ा जाता है जिस पर पैर को रखा जाता है दोनों में, और ऊपर से हाथ के भरोसे क्या होता है उसको चला जाता है। ठीक है, एक पैर जैसे चलते हैं उसी तरीके से आपने देखा होगा भूपेश बघेल जी को जब उन्होंने गेड़ी पर चढ़ते हुए। ठीक है, तो बहुत सारे जगह में गेड़ी खेला जाता है। सामान्य तौर पर जो है ये पोला के तौर पर और जो है हरेली के पर्व पर भी सामान्य सभी जन जाति के लोग इसको यूज़ करते हैं। ठीक है, मतलब खेलते हैं। तो option number C is a correct answer हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सर्वाधिक गोदना प्रिय जनजाति कौन सा है? तो सर्वाधिक गोदना प्रिय जनजाति कमार, पहाड़ी कोरवा, बैगा या फिर भैना है। तो इसके लिए राइट आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा दोस्तों बैगा जनजाति के द्वारा सर्वाधिक गोदना प्रिय जनजाति माना जाता है। और जो है ये ऐसा मानते हैं कि गोधना जो है वो उनके साथ मतलब शरीर के साथ तो कुछ नहीं जाता, लेकिन गोधना जो है उनके शरीर के साथ जो है आ, मतलब जब मृत्यु के पश्चात भी गोदना उनके साथ जाता है, ठीक है, इसलिए ये क्या करते हैं, देव देव मानते हुए वे गोदना गोदवाते हैं। तो option number C is a correct answer हो जाएगा, ठीक है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, दमनच नृत्य किस जनजाति में प्रसिद्ध है? तो दमनच नृत्य जो है किस जनजाति में प्रसिद्ध है? कोरबैगा, पहाड़ी कोरवा, कमार या फिर गोंड। तो इसके लिए राइट आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा दोस्तों पहाड़ी कोरवा में। तो अब दमनच नृत्य क्या होता है? तो दमनच नृत्य में दोस्तों एक ऐसा नृत्य होता है जो भयानक होता है, जिसको देखने से क्या होता है, थोड़ा सा भय उत्पन्न हो जाता है, देखने वाला व्यक्ति डर जाता है, ठीक है। तो इस तरीके का इसमें नृत्य किया जाता है, जिसको क्या कहा जाता है, दमनच नृत्य किया जाता है। और किसके द्वारा किया जाता है? पहाड़ी कोरवा द्वारा किया जाता है, ठीक है। तो option number B is a correct answer. चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, नौकर की कमीज किसकी रचना है? तो नौकर की जो कमीज है वो किसकी रचना है? हरि ठाकुर, श्रीकांत वर्मा, विनोद कुमार शुक्ल या फिर दानेश्वर शर्मा। तो इस ये राइट आंसर जो हो जाएगा दोस्तों विना विनोद कुमार शुक्ल के द्वारा जो है नौकर की कमीज जो है रचना लिखा गया। बहुत बार प्रश्न पूछा जा चुका है कि नौकर की कमीज किसकी रचना है, तो किसका है? विनोद कुमार शुक्ल। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, छत्तीसगढ़ का कौन सा स्थान बौद्ध धर्म से प्रसिद्ध है? तो बौद्ध धर्म से रिलेटेड क्या है? मैनपाट, राजिम, सिरपुर या फिर डोंगरगढ़। तो भाई मैनपाट तो आपको पता होगा कि यहाँ पास जो है तिब्बत शरणार्थियों का जो है शरण मिला हुआ था, है ना। और राजिम क्या है, बिलासतुंग द्वारा निर्मित नलवंशी शासक सातवीं शताब्दी में राजीव लोचन का मंदिर निर्माण किया गया था। सिरपुर जो है दोस्तों लक्ष्मण मंदिर, जिसको महाशिवगुप्त बालार्जुन वाष्टा की माता जो है वाष्टा देवी, उन्होंने जो है सिरपुर निर्माण कराया है, है ना, लाल ईंटों से निर्मित। और इन्हीं के समय ही दोस्तों बौद्ध जी है वो आए हुए थे और उन्हीं के लिए दो विहार बनाया गया था, बौद्ध विहार और एक जो है दोस्तों और विहार बनाया गया था जो कि बौद्ध धर्म के लिए प्रसिद्ध था, ठीक है। तो बौद्ध धर्म से संबंधित है, तो option number C is a correct answer हो जाएगा, ठीक है। डोंगरगढ़ में क्या है दोस्तों, प्रज्ञागिरी है, तो इसके लिए सा ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, घोटुल के संदर्भ में निम्न कथनों पर विचार कीजिए। तो घोटुल से संदर्भ में निम्न कथनों पर अगर विचार करते हैं तो क्या हो जाएगा, सामाजिक शिक्षा देना, जीवन साथी के चुनाव में सहायक, सेवा भाव का जागृति करना। तो कौन सा विचार जो है दोस्तों इसमें सत्य है? तो हमको बताना है घोटुल के संदर्भ में निम्नलिखित कथन विचार करना है। तो इसमें दिया है सामाजिक शिक्षा देना, जीवन साथी के चुनाव में सहायक, सेवा भाव जागृत करना। तो भाई घोटुल क्या है दोस्तों, मुरिया जनजाति का क्या है, एक प्रकार का युवा गृह है जिसमें से युवाओं के वहाँ पर जाकर के एकत्रित होते हैं, सामाजिक में शिक्षा वहाँ से जो है शिक्षा ग्रहण करते हैं, साथ ही साथ उनमें अपने जीवन साथी का चुनाव भी कर लेते हैं और सेवा भाव की जागना उनके जागृत कराया जाता है। तो इसमें तीनों ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। तो इसमें क्या हो जाएगा, पहला दूसरा तीसरा इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा। सॉरी इसमें ऑप्शन देखने को नहीं मिल रहा है, तो इसमें क्या हो जाएगा, तीनों ऑप्शन जो है इसमें क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसमें कूट देना था मुझे कि वन टू सही है, वन टू थ्री सही है, केवल वन सही है या फिर केवल टू सही है, इस तरीके से देना था, ठीक है। तो इसमें तीनों के तीनों क्या है, सही है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, इनमें से किस स्थान पर जो है जल विद्युत गृह स्थापित है। जल विद्युत गृह मतलब क्या हो जाएगा दोस्तों, जल से विद्युत उत्पन्न करने के लिए बनाया गया डैम, और वहाँ से क्या होता है उसके लिए एक घर बनाया गया, तो जल विद्युत गृह, ठीक है। तो वो कहाँ है, बारसूर, गंगरेल, रुद्री बांध या फिर बोधघाट, ठीक है। तो दोस्तों इसके लिए राइट आंसर जो हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, गंगरेल बांध, ठीक है। तो गंगरेल बांध में क्या है, तीन अलग अलग यूनिट्स जो है इसमें स्थापित है और वहीं से तीनों को मिला करके एक संयुक्त रूप से जल विद्युत गृह के रूप में जो है इनपुट सॉरी आउटपुट लिया जाता है विद्युत का, ठीक है। और ये जो है जल से उत्पन्न होता है इसलिए इसे जल विद्युत कहा जाता है, ठीक है। आप मुझे कमेंट करके बताइए जल विद्युत क्या है, एक प्रकार का नवीनीकृत ऊर्जा है या फिर अनवीनीकृत ऊर्जा है, ठीक है। पर्यावरण में आपको ने पढ़ा होगा, बहुत ही सिंपल सा प्रश्न है, प्रश्न पूछता है इसमें, ठीक है। तो इस प्रश्न के अकॉर्डिंग इसका आंसर क्या हो जाएगा, गंगरेल बांध हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। बस्तर में अंगादेव का निर्माण किसने किया जाता है, मतलब किससे किया जाता है। तो बस्तर में जो अंगादेव होते हैं उनका निर्माण किससे होता है, पत्थर से, धातु से, मिट्टी से या फिर काष्ठ से। तो इसके लिए दोस्तों राइट आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा काष्ठ से निर्मित किया जाता है। तो सामान्य तौर पर इनकी पूजा कौन करते हैं, जो मुरिया जनजाति होते हैं उनका पूजा करते हैं। और ये किस समय जो है दोस्तों अंगादेव के निर्माण जो है काष्ठ से करते हैं, जब मड़ई मेला होता है तब इन्हीं देव की पूजा करते हैं। किसका, अंगादेव की पूजा करते हैं मड़ई मेला के दौरान, ठीक है। तो option number D the is a correct answer हो जाएगा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। 2011 की जनगणना के अनुसार छत्तीसगढ़ के किस जिले में अनुसूचित जनजातियों की साक्षरता दर सबसे कम है। तो भाई थोड़ा सा आप अनुमान लगा लीजिए, जहाँ पास की जनसंख्या कम होगी वहाँ पास ही क्या होगा दोस्तों, कम होगा, ठीक है। तो दिया हुआ है बीजापुर, बस्तर, दंतेवाड़ा, नारायणपुर। तो सबसे ज़्यादा जो कम है वो है Bijapur. Option number A is a correct answer, ठीक है। प्रश्न अगर आपसे पूछा जाए कि कहाँ है इसकी डेंसिटी सबसे कम है, मतलब जल इसकी घनत्व सबसे कम कहाँ है, तो वो क्या हो जाएगा इस समय नारायणपुर हो जाएगा, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर द उसके लिए करेक्ट आंसर हो जाएगा। प्रश्न के अकॉर्डिंग इसमें Bijapur is a correct answer हो जाएगा, ठीक है। वीडियो कैसा लगा दोस्तों कमेंट करके जरूर बताइएगा, और जो चीज़ समझ नहीं आ रहा है नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइए, ठीक है। ठीक है। और जो स्टूडेंट नए हैं चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आता है जरूर ऑन कर लीजिएगा। और इसका पीडीएफ जो है आप मेरे Telegram channel Abhyas online class में जाकर के डाउनलोड कर सकते हैं। साथ ही साथ Facebook पर भी मुझे फॉलो करते रहिए और जो है आप जो है इंस्टाग्राम पर भी मुझे फॉलो कर सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं नए वीडियो में नए जानकारी के साथ। तो मुझे दीजिए दोस्तों इजाज़त, take care, all the best, जय हिंद।